कि तुमोली प्यरवचो आज जो है हम हमारा साथवपार देख रहें दो छिडियां इस पार कर नहीं अभ्यास्टारी शुरूर किया था और अभ्यास्टारी में आपने कुछ प्रश्ट भी देखिए अगला प्रश्ट क्रवान चार सही उत्तर जुनकर सही का निशान लगाई अब देखिए हमें कुछ प्रश्टन दिए गए है उसके सही उत्तर हमें आगे दिए उनमें से जो सही विकल्व है उसे चूल करते हैं उस पर सही पर्शाह में लगाना है तो परदा प्रश्टन है इनमें से कौन सा शब्द जाती वाचक संग्या नहीं है नहीं है तो झाती वाचक संग्या नहीं है तो ये जाती वाचक संग्या नहीं है लेकिन उदासी ये जो है जाती बचक सक्विया नहीं है आगे देखिए अगला प्रस्ट में दिवस शब्द का सही वर्म मिच्छेद कौन सा है बताएजे दिवस शब्द का सही वर्म मिच्छेद कौन सा है तो देखिए दिवस शब्द का सही वर्म मिच्छेद कौन सा है तो देखिए दिवस आधा द जमा पी यह हो गया क्या हो गया दी ठीक है उसके पार वर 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 पैसा करेंगे बताएं जियां आधा वर और उसमें और की वोनी आ रहे है और स्वर आ रहे है उसके अ दी वर और अंतिक्योस दी वारनने है वह है सवज़़़स्व, अधा है अब उसमें हो टी दे मनी ओत देखें इस पर्याय वाणा स्वचा काम सा है जियां कि दिवस इस शबद वाला तो दिवस की शब्द का सही वर्ण में इच्छे दून ना है तो देखिए इसी प्रकार जैसे दिवस का किया था उसी प्रकार की दिए चिरिया इस शब्द का देखिए चिरिया इसमें ची में जो है च आदा है और ई की दूनी पूई है फिर दो इसकी दूनी आदी है और ई की दूनी पूई है यह उग्या दी चिरिया अब या में यह जो है आता है और आ की दूनी यह स्वर कौन सा है आ आश्वर्द है अब इसमें जो है आश्वर्वने से तो यह वर्ण विच्छेद वारा शुद्ध कौन सा है देखे जियां बहला नमदर है ना तो चिडिया इस प्रकार से जो है उसका सही रिपने विच्छेद है एक नमदर है दीखे अगरा देखे प्रश्ण है अगरा पूशन है उदास का विलोण क्या उदास इस शदा का सही विलोण शब्द कोन सा है बताई दुक ही क्या है खुश निराज क्युक्श क्यूंगि उदास इस शब्द का दुखी और निराज यह है का है तो उद्धार सकत्र नहीं है खुष अब दैखिया अगला प्रश्ण प्रश्ण कर्मान पांच इन पंक्तियों को गर्धिये नहीं यूद्स जू है कि रूप में लिखते रूप में और का पंक्तिया जो है है धीकर हे उन्हें है गर्दियरूप में लिखना है, देखे प्रस्त है, प्रस्त गया रहा है इन पंकियों को गर्दियरूप में लिखिये, तो पहला जो हमें गद्य रूप में जो पंकी करनी है वो करके दिने लिए देखे घर की चिडिया थी पिंद्रे में ये जो है पत्य रूप में कविता की पंकी है उसे हमें गद्य रूप में लिख रहा है तो देखे घर की चिडिया थी पिंद्रे में घर की चिडिया पिंद् जिलिया वन में इसका जो जो गद्य रूप में थि खखे आगला घद्य रूप में पंक्ति करनी है वो रहे इता दिवस न कुण यह जो पंक्ति पद्य रूप में दी गई इसका गत्य रूप में किसना गर्वा तो देखे एक दिवस पे अचानक मिली और अंतिन्य पंक्ति दी गई है वो है थी कुछ विधी के मन में तो गत्य रूप में लिखेंगे कुछ विधी के मन में थी इस तरह से ये दो लिधी पंग्तिया हैं ये हमने गत्य रूप में लिखेंगे इसके आगे का जो भाग है वह हम हमारे अबने विडियो में देखेंगे ठीक है